आईए जानते हैं अंजीर के ऐसे भादे जीने जानकर आप विस्वास नहीं करेंगे नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका इस ब्यूडियो में एक ब्यादी महत्पूर जानकारी के साथ दोस्तों सर्ज्यों का मौसम जारी है जिसमें विमारी और संकवा के खतना बना रहता है इसलिए इस मौसम में खान पर ध्यान देना बहुत ही जरूरी होता है जया ऐसे आर को सामिल किया जाता है जिसकी तासीर गरम हो और वे पोसकततों से भरपूर हो ऐसे में आप अंजीर का 7 कर सकते हैं अंजीर में फाइबर, कापर, आइरन, विटामिन, कैर्सियम जैसे पोसक्तत और एंटी यॉक्षिन जैसे गुड़ पाये जाते हैं आज इस वीडियो में हम आपको अंजीर के 7 से मिलने वाले फायदों के बारे में बताने जा रहे हैं तो आए जानते हैं इन फायदों के बारे में पहला फायदा पाचन सक्त को बढ़ाता है दोस्तों अंजीर फल में फाइबर अधिक मातरा में होता है ये अपने अच्छे लैक्सेट्री गुडू की केरण मलतया को बढ़ावा देता है और पाचन सक्त को भी बढ़ाता है जिसे कब्ज को दूर करने में मदद मिलती है इसके साथ ही अंजीर अपच की समस्य को भी दूर करने में मदद करता है जिससे digestive system भी मजबूत होता है हेल्थ से जुड़े और वीडियो को देखने के लिए हेल्थ आपों को सस्क्राइब करें और वेल आइकन को दबाने के साथ ही आल नोटिफिकेशन को वान कर लें ताकि जब भी मैं नए वीडियो अपलोड करूँ तो उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल सके इसके लिए आल नोटिफिकेशन को जरूर सेलेक्ट करें दूसरा फायदा प्रत्रुदर चम्ता में होती है बृद्धी दोस्तों अंजीर के सेवन से कई बीमारिया ठीक होती है और यह आपके सरी की प्रत्रुदर चम्ता को बैतर करता है अंजीर में पोटैसीम और अंटीयक्षिन जैशके जरूरी तत होते है जो आपकी रोग प्रत्र चम्ता को बैतर करते है तीसरा फायदा तनाव और मानसिस समस्या में हाय उप एपी होगी आप तनाव, डिप्रेशन या चिंता आज की समस्या में सहद और अंजीर को एक साथ मिला कर खाईए इसके सेवन से तनाव की समस्या धूर होती है चौथा फायदा पाइस का इलाज करने में करता है मदद दोस्तों अगर आपको बाबसीर है तो अंजीर एक परभावी घरेले उपचार हो सकता है कुछ अंजीर को राद में पानी में बिगो कर रख दे और सुबह खाली पेट उस पानी के साथ अंजीर को खाए इससे एक देशक परभाव जो गूदा के दबाव को कम करता है और इस परकार वाबसीर को सांत करने में मदद करता है पाचवा फायदा हड्यों की मजबूती के लिए करता है मदद दोस्तों अंजीर के भीतर कैसियम, पोटैसियम, मैगनीसियम, आद की भारी मातरा पाई जाती है जो कि हड्यों के स्वास्ते के लिए बहुत ही फायदमंद होती है अंजीर में पाया जाने वाला लगबख सरीर पोसकता तो हमारी हेट्डिव को मजबूत बनाने मदद करते हैं किमकि दोस्तों सरीर खुद के दोरा कैसेम प्रडूर्श नहीं करता है इसलिए कैसेमी तो चीजों का सेवन करना बहुत ही जरूरी होता है जो कि अंजीर इसे बरपूर मातर में आप लिज सकते हैं चाटा फायदा डाबेटीज को करे दूर दोस्तों आपको यह जानकर हैरानी होगी लेकिन हम आपको बता देना चाहते हैं कि अंजीर एक्स्रेट खुन में मौजूद फैटी एसीट और बिटामिन ए की लेबल को समाण रखने मदद करता है और अंजीर की पत्ती में पाये जाने वाला तर्थ एंसुलीन सेंस्टिविटी को बहतर बनाता है जिस वज़े से डियाबेटीज के मरीज के लिए राबदायक है सातों फायदा दमा में होता है फायदमन आता है इसके अलावा दो से चार सुखे अंजीर सुवे सामदूद में गरम करके खाने से कब की मातरा घटती है सरी में नई सक्ति आती है और दमा रोग मिटता है तो दोस्तों मिलते हैं अगली वीडियो में ऐसे किसी और अच्छे जनकारी के साथ अब तक के लिए आप अपना और अपनों का ख्याल रखिए जय हिंद